भाइयों और बहनों, जब सेवा भाव से काम होता है तो कैसे बदलाव आता है, इसका साक्षी North-East की रेल Connectivity है। मैं जिस स्पीड, स्केल और नीयत की बात करता हूं, ये उसका भी प्रमाण है। आप कल्पना कीजिए, देश में डेढ़ सौ वर्ष से भी पहले पहली रेल मुंबई महानगर से चली थी। उसके तीन दशक के बाद ही असम में भी पहली रेल चल चुकी थी। गुलामी के उस कालखंड में भी असम हो, त्रिपुरा हो, पश्चिम बंगाल हो, हर क्षेत्र को रेल से जोड़ा गया था। हालांकि तब जो नीयत थी वो जनहित के लिए नहीं थी। उस समय अंग्रेजों का इरादा क्या था? इस पूरे भूभाग के संसाधनों को लूटना, यहां की प्राकृतिक संपदा को लूटना। आजादी के बाद North-East में स्थितियां बदलनी चाहिए थी, रेलवे का विस्तार होना चाहिए था, लेकिन North-East के अधिकतर राज्यों को रेल से जोड़ने का काम 2024 के बाद हमें करना पड़ा। भाइयों और बहनों, आपके इस सेवक ने North-East के जनजीवन की संवेदना और सुविधा को सर्वोच्च प्राथमिकता दी है। देश में आया यही बदलाव बीते नौ वर्षों में सबसे बड़ा और सबसे प्रखर है, जिसे North-East से विशेष रूप से अनुभव किया है। पिछले नौ वर्षों में पहले की तुलना में North-East में रेलवे के विकास के लिए बजट भी कई गुना बढ़ाया गया है। 2014 से पहले North-East के लिए रेलवे का बजट औसत औसत बजट करीब करीब ढाई हजार करोड़ रुपए का होता था, ढाई हजार करोड़ रुपया, दो हजार पांच सौ। इस बार North-East का रेल बजट दस हजार करोड़ रुपए से अधिक है।
यानी लगभग चार गुना बढ़ोतरी की गई है। इस समय मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, मेघालय और सिक्किम की राजधानियों को बाकी देश से जोड़ने का काम भी तेज गति से चल रहा है। बहुत जल्द North-East की सभी राजधानियां ब्रॉडगेज नेटवर्क से जुड़ने वाली हैं। इन प्रोजेक्ट्स पर एक लाख करोड़ रुपए का खर्च किया जा रहा है। ये दिखाता है कि North-East की Connectivity के लिए BJP की सरकार कितनी प्रतिबद्ध है।